Hello everyone, welcome again to learn with Dritiman. आज हमारा टॉपिक रहेगा गुर्जर प्रतिहार शासक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले थोड़ा सा हम जान लेते हैं गुर्जर प्रतिहार शासक जो थे वो कौन थे, कहाँ से आए थे। ठीक है, अब देखिए जैसे ही हर्षवर्धन की मृत्यु होती है गुप्त काल के समय, तो उस समय क्या था कि भारत की जो राजनीतिक एकता थी पहले हर्षवर्धन के समय, तो वो धीरे-धीरे समाप्त होने लगती है। जैसे ही वह समाप्त होने लगती है तो उत्तर भारत में छोटे-छोटे राज्य जो हैं वह स्थापित होने लगते हैं। अब सब अपना-अपना राज्य स्थापित करने लगते हैं, तो आपस में इनके क्या होता है, संघर्ष होता है। इन्हीं संघर्षों के दौरान जो है नए राजवंश उभर कर सामने आते हैं। ठीक है, तो उन्हीं में हम गुर्जर प्रतिहार शासकों को भी पढ़ते हैं। तो देखिए इन्हें गुर्जर प्रतिहार जो है वह क्यों कहा गया, क्योंकि ये गुर्जरों की एक शाखा थी और इनकी उत्पत्ति जो है वह गुर्जर यानी कि गुजरात और दक्षिण पश्चिमी राजस्थान से मानी जाती है। और अभिलेखों में तो यहाँ तक भी कहा गया है कि प्रतिहार, प्रतिहार का अर्थ होता है द्वारपाल। तो श्री राम जी के जो छोटे भाई लक्ष्मण थे इनके वंशज बताया गया है, ठीक है, प्रतिहारों को, और इन्होंने द्वारपाल का काम जो है वह किया था। आइए अब हम इसको पढ़ते हैं। गुप्त साम्राज्य की समाप्ति पर सभी साम्राज्य अपने को स्वतंत्र घोषित कर लेते हैं। पाटलिपुत्र के बाद कन्नौज राजनीतिक केंद्र बन चुका था। इस समय उत्तर भारत में अधिकांश राजपूत वंश थे। ठीक है, तो पहले जो राजनीतिक केंद्र था पाटलिपुत्र, इस समय राजनीतिक केंद्र कन्नौज बन जाता है और कन्नौज पर अधिकार करने के लिए इनमें संघर्ष होता है। इस समय उत्तर भारत में अधिकांश राजपूत वंश थे, ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था। अब देखिए कि इनकी उत्पत्ति जो है वह कहाँ से मानी जाती है, तो विभिन्न इतिहासकार अपने अपने मत देते हैं। वहीं पर राजपूतों की उत्पत्ति जो है पृथ्वीराज रासो से चंदवरदाई जो है वो क्या बताते हैं, वो बताते हैं कि जो आबू पर्वत है वहां पर विश्वामित्र ऋषि, गौतम ऋषि, अगस्त्य ऋषि, ठीक है, और भी कई ऋषि जो हैं वह धार्मिक अनुष्ठान कर रहे थे। तो जब वह अनुष्ठान कर रहे थे तो इन अनुष्ठानों को राक्षस क्या करते थे, मांस, हड्डी, मलमूत्र डालकर उसको खराब कर देते थे, अपवित्र कर देते थे। तो वहीं जो वशिष्ठ मुनि थे उन्होंने राक्षसों से निपटने के लिए यज्ञ कुंड से तीन योद्धा उत्पन्न किए, परमार, चालुक्य और प्रतिहार। लेकिन जब ये तीनों भी राक्षसों से उनकी रक्षा नहीं कर पाए तो वशिष्ठ ने क्या सोचा, एक और योद्धा उत्पन्न किया जाए। तो उन्होंने चौथा योद्धा उत्पन्न किया जो पहले तीन से भी ज्यादा ताकतवर था। वो कौन था?
वो जो योद्धा था उसका नाम उन्होंने चौहान रखा। ठीक है, अब ये चीज आप देखिए कि ये सब जो बातें हैं वो चंदवरदाई के अनुसार हैं, क्योंकि चंदवरदाई जो है वह पृथ्वीराज तृतीय के दरबारी विद्वान हैं जो अजमेर के शासक थे। तो ये चौहानों के बारे में तो बहुत ज्यादा अच्छे से लिखेंगे, उनको ही बड़ा चढ़ाकर लिखेंगे। राजपूतों की उत्पत्ति आबू पर्वत मुनि वशिष्ठ के अग्निकुंड से मानी जाती है, जिससे चार राजपूत जातियां उत्पन्न हुई, प्रतिहार, चालुक्य, परमार और चौहान। तो ये जो चौहान जो थे ये सबसे शक्तिशाली साबित हुए, ये माना जाता है अग्निकुंड के मत से, जो कि चंदवरदाई ने दिया था। ठीक है, और देखिए जो प्रतिहार शासक थे ये सबसे ज्यादा प्रसिद्ध हुए त्रिपक्षीय संघर्ष में। इसको भी हम आगे चल के पढ़ेंगे, जो कि 200 वर्षों तक चला था, जिसमें प्रतिहार शासक जो हैं यही इसकी शुरुआत करते हैं और अंत में यही विजयी होते हैं। प्रतिहारों का प्रथम उल्लेख जो है वह ऐहोल अभिलेख में मिलता है। ठीक है, ऐहोल अभिलेख में सबसे पहले प्रतिहारों का उल्लेख मिलता है, जो कि जैन कवि रवि कीर्ति द्वारा रचित है। प्रतिहार का अर्थ क्या है? द्वारपाल, जो कि मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में ये चीज बताई थी। प्रतिहार राजपूत भगवान लक्ष्मण के वंशज हैं, ये कहते हैं मिहिर भोज के ग्वालियर प्रशस्ति में। मिहिर भोज के द्वारा रचित है ग्वालियर प्रशस्ति, जिसमें प्रतिहारों को कहा गया है कि यह भगवान लक्ष्मण के वंशज हैं। नीलकुंठ, देवली, राधनपुर, कराड़ में प्रतिहारों को गुर्जर कहा गया। तो एक एक पॉइंट जो है वो आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से लर्न करना है कि प्रतिहारों को कहां पर क्या कहा गया। ठीक है, डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा कहते हैं कि गुर्जर रात्रा क्षेत्र का स्वामी होने के कारण ये क्या कहलाए? गुर्जर कहलाए। वहीं नैन्सी ने गुर्जर प्रतिहार वंश की 26 शाखाओं का उल्लेख किया है। प्रतिहारों की जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? घटियाला शिलालेख से मिलती है, जो कहाँ का है? जोधपुर का है। ठीक है, तो दोबारा से इस चीज को देखिए कि प्रतिहारों का सबसे प्रथम उल्लेख जो है वह ऐहोल अभिलेख से मिलता है, रवि कीर्ति द्वारा रचित। और भगवान लक्ष्मण के वंशज जो हैं वह मिहिर भोज के ग्वालियर प्रशस्ति में कहा गया। गुर्जर इनको कहाँ कहा गया? नीलकुंड, देवली, राधनपुर, कराड़ में इन प्रतिहारों को ही गुर्जर कहा गया। डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा जो हैं वह कहते हैं कि गुर्जरात्रा क्षेत्र का स्वामी होने के कारण ये गुर्जर कहलाए। वहीं नैन्सी ने गुर्जर प्रतिहार वंश की 26 शाखाओं का उल्लेख किया है। गुर्जर प्रतिहार जो थे इन्होंने प्रारंभिक शक्ति का केंद्र जो है वह मारवाड़ को बनाया था। इनका जो प्रारंभिक शक्ति का केंद्र जो था वह था मारवाड़। प्रतिहारों की जो प्रथम और प्राचीन शाखा थी, यानी पहली और सबसे पुरानी शाखा, वो मंडोर थी, जो कि मांडेपुर के नाम से भी जानी जाती है। ठीक है, तो प्रतिहारों की सबसे पहली और प्राचीन शाखा कौन सी थी? मंडोर थी। चीनी यात्री जो कि हर्षवर्धन के समय आया था, तो उसने जो इसकी राजधानी है, पहले मंडोर थी इसकी राजधानी, बाद में इसने इसकी राजधानी जो है वह भीनमाल को बनाया। भीनमाल को ही वेनसांग ने पीलो मोलो कहा। तो ये फैक्ट हैं जिनको आपको इसी तरीके से रटने होंगे, ठीक है। अरब यात्रियों ने गुर्जरों को क्या कहा? जुर्ज कहा, ठीक है। इसी तरीके से उठकर जो है क्वेश्चन आपके exam में पूछ लिया जाता है कि जो अरब यात्री थे उन्होंने गुर्जरों को क्या कहा? जुर्ज कहा। और प्रतिहारों की सबसे पहली जो शाखा थी वो कौन सी थी? मंडोर थी। अब हम देखते हैं इनकी स्थापना का श्रेय जो है वह किसको जाता है। तो इनकी स्थापना का श्रेय जाता है हरिश्चंद्र राजा को, जिन्हें रोहिला भी कहा जाता है। तो जो मूल पुरुष हैं गुर्जर प्रतिहार शासकों के, वो कहे जाते हैं हरिश्चंद्र राजा। इन्होंने अपनी राजधानी जो है वह मंडोर को बनाई थी, जिसे मांड्यपुर भी कहा जाता है। लेकिन जो वास्तविक संस्थापक हैं वो कहे जाते हैं नागभट प्रथम। 730 ईस्वी से 760 ईस्वी तक का इनका समयकाल माना जाता है, ठीक है। वास्तविक संस्थापक कहे जाते हैं। इन्हें म्लेच्छों का नाशक की उपाधि जो है वह मिली थी, जो मिहिर भोज ने ग्वालियर प्रशस्ति में दी थी। क्यों दी थी? क्योंकि इन्होंने क्या किया था कि जो अरब थे उनको भारत में आने से रोका था, ठीक है। तो इसी वजह से मिहिर भोज ने इन्हें म्लेच्छों का नाशक की उपाधि दी थी। अब देखिए जो नागभट प्रथम थे, इन्होंने अपनी राजधानी जो है वो कई स्थानांतरित की। सबसे पहले जो राजधानी मंडोर थी, इन्होंने मंडोर से राजधानी जो है वो मेड़ता को बनाई। सबसे पहले इन्होंने जो राजधानी है वह किसे बनाई? सबसे प्रथम मेड़ता को बनाई। मेड़ता के बाद इन्होंने राजधानी अपनी भीनमाल को बनाई और फिर उज्जैन को तीसरी राजधानी बनाई। ये वाला क्वेश्चन जो है वो 2ndgrade में पूछा गया है कि जो नागभट प्रथम है इन्होंने अपनी दूसरी राजधानी किसे बनाई थी या पहली राजधानी किसे बनाई थी। तो ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा गया था, तो वहां आपको क्रम जो है वो अच्छे से याद रहना चाहिए। सबसे पहले इन्होंने अपनी राजधानी मेड़ता को बनाया, फिर भीनमाल को बनाया और उसके बाद उज्जैन को बनाया। ग्वालियर अभिलेख मिहिर भोज ने इसका निर्माण करवाया था, जिसमें क्या कहा गया है नागभट प्रथम के बारे में कि नागभट प्रथम ने अरबों को सिंध से आगे बढ़ने से रोका, इसी कारण नागभट प्रथम को म्लेच्छों का नाशक की उपाधि इन्होंने दी थी। ठीक है, ग्वालियर प्रशस्ति में राम का प्रतिहार, मेघनाथ के युद्ध का अवरोधक, इंद्र के गर्व का नाशक, नारायण की मूर्ति का प्रतीक भी कहा गया इन्हें। नागभट्ट को नागावलोक और इसके दरबार को नागावलोक का दरबार भी कहा गया। तो मिहिर भोज जिन्होंने बहुत अधिक प्रशंसा, प्रशस्ति का अर्थ ही होता है प्रशंसा करना, ग्वालियर प्रशस्ति में नागभट्ट प्रथम के बारे में बहुत अधिक प्रशंसा की है।
अब देखिए नेक्स्ट है सेकंड नंबर पर वत्सराज। इनका समय है 775 से 800 ईस्वी। इनके पिता देवराज थे और माता इनकी भूमिका देवी थी। इनको जो उपाधि मिली थी वो सम्राट और रणहस्तिन की मिली थी। सम्राट की उपाधि धारण करने वाले ये पहले शासक थे। तो ये exam में पूछा जा सकता है कि कौन से गुर्जर प्रतिहार शासक थे जिन्होंने सम्राट की उपाधि धारण की थी सबसे पहले, वो थे वत्सराज। इसके अलावा इन्होंने रणहस्तिन की उपाधि भी धारण की थी। ये पहले शासक थे जिन्होंने त्रिपक्षीय संघर्ष की शुरुआत की थी। ये त्रिपक्षीय संघर्ष जो कि 200 सालों तक चला था, तो तीन वंशों के बीच में चला था, बंगाल के पाल के बीच में, राष्ट्रकूट वंश के जो दक्षिण भारत के थे, ठीक है, और उत्तर भारत में गुर्जर प्रतिहार शासक। तो इन तीनों के बीच में ही यह त्रिपक्षीय संघर्ष लगभग 200 सालों तक चला था। अब इस संघर्ष में आपको ये याद रखना पड़ेगा कि किसने किसको पराजित किया था और कौन किससे विजयी हुआ था। पाल वंश के धर्मपाल को पराजित किया था वत्सराज ने और राष्ट्रकूट वंश के ध्रुव से ये पराजित हुए थे। कन्नौज के इंद्रायुध को परास्त किया, कन्नौज के चक्रायुध को धर्मपाल ने वहां का शासक बनाया था। तो देखिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने कन्नौज के इंद्रायुध को परास्त किया, तो उसके बाद कन्नौज के जो चक्रायुध थे इनको धर्मपाल ने वहां का शासक बना दिया था। तो इन दोनों में आप लोगों को ये याद रखना पड़ेगा कि जो वत्सराज थे इन्होंने धर्मपाल को पराजित किया, कन्नौज के इंद्रायुध को पराजित किया और खुद पराजित हुए थे राष्ट्रकूट वंश के ध्रुव शासक से, ठीक है। इनके जो दरबारी विद्वान हैं वत्सराज के, वो हैं उद्योतन सूरी, जिन्होंने कुवलय माला ग्रंथ लिखा था 778 ईस्वी में। इसी में वत्सराज को रणहस्तिन की उपाधि दी गई थी। तो उपाधियां दो दी गई थी वत्सराज को, एक तो सम्राट की और दूसरी रणहस्तिन की। सम्राट की उपाधि जो है धारण करने वाले पहले शासक थे, ठीक है, और रणहस्तिन की उपाधि जो है वह उद्योतन सूरी ने कुवलय माला ग्रंथ में लिखा है कि इन्होंने वत्सराज को रणहस्तिन की उपाधि दी थी। वत्सराज के समय सात सौ तिरासी ईस्वी में जैन आचार्य जिनसेन इन्होंने हरिवंश पुराण ग्रंथ लिखा था, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, इसीलिए मैंने ये अंडरलाइन कर दी है। तो देखिए जो जैन आचार्य जिनसेन थे इन्होंने हरिवंश पुराण कब लिखा था? इन्होंने वत्सराज के समय लिखा था सात सौ तिरासी ईस्वी में।
वत्सराज के बाद आते हैं नागभट्ट सेकंड, ठीक है, नागभट्ट प्रथम, उसके बाद वत्सराज और थर्ड नंबर पर है नागभट्ट सेकंड। इनका सीक्वेंस भी आपको याद रखना पड़ेगा। सात सौ चौरानवे से 833 ईस्वी। इनको जो उपाधि मिली थी वह थी परम भट्टारक महाराजाधिराज परमेश्वर। कन्नौज के चक्रायुध को पराजित करके कन्नौज को इन्होंने अपनी राजधानी बनाया था। तो हमने अभी पढ़ा था ऊपर कि कन्नौज के इंद्रायुध को वत्सराज पराजित कर देते हैं और कन्नौज के जो चक्रायुध है इनको पाल वंश के जो धर्मपाल थे वहां का शासक बना देते हैं कन्नौज पर, ठीक है। तो अब कौन है चक्रायुध जो है वह कन्नौज पर शासन कर रहे थे और इन्हीं चक्रायुध को पराजित करते हैं नागभट्ट सेकंड और कन्नौज को अपनी राजधानी बना लेते हैं। तो देखिए सारा संघर्ष जो है वह कन्नौज को लेकर ही चलता है। नागभट्ट सेकंड ने गंगा में समाधि ली थी। नागभट्ट सेकंड को राष्ट्रकूट शासक गोविंद सेकंड ने हराया था। तो अब कंफ्यूज नहीं होना है कि नागभट्ट फर्स्ट थे या नागभट्ट सेकंड थे, क्योंकि देखिए वत्सराज के समय के बाद त्रिपक्षीय संघर्ष की शुरुआत होती है, ठीक है। और नागभट्ट प्रथम जो है वह वत्सराज से पहले के शासक हैं। तो यहाँ पर अच्छे से याद आ जाएगा कि नागभट्ट सेकंड ही थे जिन्होंने गोविंद सेकंड को हराया था। गोविंद सेकंड जो कि राष्ट्रकूट शासक थे। नागभट्ट सेकंड ने बप्पा रावल के साथ मिलकर सिंध के मोहम्मद बिन कासिम को भी हराया था। तो एक एक लाइन जो है वो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एक भी चीज आपको नहीं छोड़नी है, बिल्कुल अच्छे से इन चीजों को रट लेना है। फोर्थ नंबर पर है रामभद्र। तो इनका समय है 833 से 836 ईस्वी। तो इनके समय का इतना अधिक नहीं पूछा जाता है कि इनके जो कार्य जो है वो कोई भी विशेष नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है मिहिर भोज। तो मिहिर भोज जिन्होंने ग्वालियर प्रशस्ति लिखी थी, इनका उपनाम था राजा भोज। इनकी उपाधि थी आदिवरा और प्रभास। कन्नौज को इन्होंने अपनी स्थायी राजधानी बनाया। सबसे प्रतापी शासक मिहिर भोज को माना जाता है। गुर्जर प्रतिहार शासकों में सबसे प्रतापी शासक जो है वो किसको माना जाता है? मिहिर भोज को माना जाता है। वैष्णव धर्म के ये अनुयायी थे। इन्होंने ग्वालियर प्रशस्ति जो है उसका निर्माण करवाया। आठ सौ इक्यावन ईस्वी में अरब यात्री सुलेमान इनके शासनकाल में आया था। इसने मिहिर भोज को अरबों का सबसे बड़ा शत्रु कहा, क्योंकि मिहिर भोज ने ग्वालियर प्रशस्ति में अरबों के विरुद्ध जो है बहुत कुछ लिखा था, ठीक है। इसलिए सुलेमान जो था इनके समय में अरब यात्री आता है और इन्होंने मिहिर भोज को अरबों का सबसे बड़ा शत्रु कहा था। तो exam में ये पूछा गया है कि सुलेमान जो अरब यात्री था वह किसके शासनकाल में आया था, तो वह मिहिर भोज के शासनकाल में आया था।
सुलेमान ने गुर्जर प्रतिहारों के राजवंश की सैन्य शक्ति व समृद्धि का उल्लेख किया। त्रिपक्षीय संघर्ष में राष्ट्रकूट शासक कृष्ण सेकंड को हराया और पाल शासक देवपाल को भी हराया था। तो इसके आगे पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम लोग कर लेते हैं रिवाइज, जैसा कि हम लोग करते हैं। तो देखिए, जो गुर्जर प्रतिहार शासक थे, इन्होंने अपनी राजधानी जो है वह मंडोर को बनाया था, ठीक है। मारवाड़ के क्षेत्र में ये लोग रहते थे। सबसे पहले जो शासक थे जो कि वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं वो थे नागभट प्रथम। इनको म्लेच्छों के नाशक की उपाधि भी मिली थी। इन्होंने मंडोर से अपनी राजधानी मेड़ता बनाई, फिर भीलमाल बनाई, फिर उज्जैन बनाई और यहाँ तक कि मिहिर भोज का जो ग्वालियर प्रशस्ति है उसमें म्लेच्छों का नाशक जो है कहा गया है नागभट प्रथम को। नेक्स्ट जो हमने शासक पढ़े सेकंड नंबर पर वो थे वत्सराज। वत्सराज वही जिन्होंने सम्राट की उपाधि धारण की थी सबसे पहले और त्रिपक्षीय संघर्ष की शुरुआत करने वाले भी कौन थे? वत्सराज थे, ठीक है। तो पाल वंश के धर्मपाल को इन्होंने पराजित किया था और वत्सराज ने ही कन्नौज के इंद्रायुध को पराजित किया था। और वत्सराज के समय में जो दरबारी विद्वान था वो उद्योतन सूरी था, जिसने कुवलयमाला ग्रंथ लिखा था, ठीक है। और नेक्स्ट पढ़ा था हमने नागभट सेकंड को, जिन्होंने परम भट्टारक महाराजा धीराज परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। गंगा में समाधि लेने वाले जो गुर्जर प्रतिहार शासक थे वो थे नागभट सेकंड, ठीक है। नेक्स्ट हमने जो इंपॉर्टेंट शासक देखे वो थे मिहिर भोज, जिनको राजा भोज के नाम से भी जाना गया। कन्नौज को इन्होंने राजधानी बनाया था। इनके समय में सुलेमान अरब यात्री जो है वह आया था और इन्होंने त्रिपक्षीय संघर्ष में राष्ट्रकूट शासक कृष्ण सेकंड को हराया था। तो चलिए हमने रिवाइज कर लिया है, अब हम देखते हैं नेक्स्ट शासक हैं महेंद्रपाल प्रथम, 885 से 910 ईस्वी। इन्होंने परम भट्टारक महाराजा धीराज परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। इनका जो दरबारी विद्वान था वो था राजशेखर, जिसने कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, हर विलास, बाल भारत, बाल रामायण, भुवन कोश, विद्यशाल भज्जिका ये ग्रंथ लिखे थे, ठीक है। तो याद रखना है कि राजशेखर ने कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, हर विलास, बाल भारत, बाल रामायण, भुवन कोश, विद्यशाल भज्जिका ग्रंथ लिखा। इनको एक दो बार जो है वो बोलना है इसी तरीके से कि कर्पूर मंजरी, काव्य मीमांसा, हर विलास, बाल भारत, बाल रामायण, भुवन कोश और विद्यशाल भज्जिका, ठीक है। और कई बार exam में ये पूछा गया है कि राजशेखर जो है वह किसके दरबारी विद्वान थे।
और यही जो राजशेखर हैं, ये जो अगले शासक आएँगे महिपाल, इनके समय में भी रहेंगे। राजशेखर ने महेंद्रपाल को क्या कहा? निर्भय राज कहा, निर्भय नरेंद्र कहा, रघुकुल तिलक कहा और सूर्यवंशी क्षत्रिय कहा। तो इनकी प्रशंसा की। इनके जो दरबारी विद्वान राजशेखर थे, इन्होंने बढ़ चढ़कर महेंद्रपाल के बारे में कहा कि ये निर्भय राज हैं, किसी से डरते नहीं हैं, निर्भय नरेंद्र हैं, रघुकुल तिलक हैं और सूर्यवंशीय क्षत्रिय हैं। महेंद्रपाल फर्स्ट ने त्रिपक्षीय संघर्ष में इंद्र थर्ड को पराजित किया था। नेक्स्ट देखिए भोज द्वितीय, तो इनके बारे में भी इतना ज्यादा आप लोगों को पढ़ने की जरूरत नहीं है। समय इनका है 910 से 913 ईस्वी, तो इसको मैंने लिख दिया है, लेकिन ये exam में नहीं आएगा। लेकिन ये आ सकता है आपके exam में कि सीक्वेंस में गुर्जर प्रतिहार शासकों को लगाइए। नेक्स्ट शासक हैं महिपाल फर्स्ट। कुछ समय तक राजशेखर महिपाल के दरबार में रहे, तो महेंद्रपाल के दरबार में थे राजशेखर। उसके बाद कुछ समय तक ये महिपाल प्रथम के शासनकाल में भी रहे, लेकिन इन्होंने अधिकतर समय जो है वह कहाँ बिताया? महेंद्रपाल के दरबार में बिताया। राजशेखर ने महिपाल को रघुवंश मुकुटमणि, रघुकुल मुक्तामणि और आर्यावर्त का महाराजा धीराज कहा। तो थोड़ा ही अंतर है, देखिए ये क्वेश्चन जो है इस तरीके से exam में पूछा जा सकता है कि रघुकुल मुक्तामणि राजशेखर ने किसे कहा? तो किसे कहा? महिपाल फर्स्ट को कहा, ठीक है। और वहीं रघुकुल तिलक जो है वह कहा महेंद्रपाल को, ठीक है। थोड़ी सी ही अंतर है इसमें। यहाँ पर है रघुकुल मुक्तामणि, ये किसे कहा? महिपाल को, और वहीं रघुकुल तिलक किसे कहा? महेंद्रपाल को। महिपाल प्रथम के समय बगदाद का निवासी अल मसूदी भारत आया था। तो अरब यात्री सुलेमान जो है वह मिहिर भोज के समय आया और महिपाल प्रथम के समय बगदाद निवासी अल मसूदी भारत आया था। अल मसूदी ने गुर्जरों को अल गुर्जर और राजा को बोरा कहा। तो ये अंडरलाइन कर दी है मैंने लाइन, क्योंकि exam में ये पहले पूछी गई है और आगे भी आ सकती है। नेक्स्ट शासक हैं देवपाल, ठीक है। तो इनके बारे में भी इतना ज्यादा जो है वो जानकारी आपको नहीं लेनी है और सीक्वेंस जो है वो याद रखिएगा। देवपाल के बाद आएँगे विनायक पाल सेकंड, फिर महिपाल सेकंड, विजयपाल सेकंड और उसके बाद आते हैं राज्यपाल। तो ये भी इतने ज्यादा विशेष नहीं रहे, लेकिन इनके बारे में एक लाइन है जो याद रखनी है कि 1018 ईस्वी में महमूद गजनवी ने कमजोर शासक जो राज्यपाल था इसको गद्दी से भगाया और इसी डरपोकता के कारण जो चंदेल राजा गण और विद्याधर ने राज्यपाल की हत्या कर दी थी, ठीक है। तो जो भगोड़ा शासक है गुर्जर प्रतिहार शासकों का, वह कौन है? राज्यपाल, ठीक है, याद रखिएगा।
राज्यपाल के बाद त्रिलोचन पाल आए और अंतिम शासक कौन है? गुर्जर शासक, वो है यशपाल। तो प्रथम जो वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं वो है नागभट प्रथम और अंतिम गुर्जर शासक जो हैं वो माने जाते हैं यशपाल को। ठीक है, तो यहाँ आपका ये टॉपिक जो है गुर्जर प्रतिहार शासकों के बारे में समाप्त होता है। लेकिन थोड़ा सा मैंने आप लोगों को त्रिपक्षीय संघर्ष के बारे में बताया था। तो यहाँ देखिए यह 200 वर्ष तक चला था, 750 एडी से लेकर 950 एडी तक, ठीक है, जो कि 200 वर्षों तक चला। अंतिम गुर्जर प्रतिहार जो है इसमें विजयी रहे थे और प्रारंभ करने का श्रेय भी इनको ही जाता है। त्रिपक्षीय संघर्ष तीन शासकों में चला, गुर्जर प्रतिहार शासक, पाल शासक और राष्ट्रकूट शासक। संघर्ष प्रारंभ करने का श्रेय जाता है गुर्जर प्रतिहार वत्सराज को। तो ये मैंने आप लोगों को पहले सब कुछ बता दिया था, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जिसमें हम अजमेर के चौहानों को पढ़ेंगे। Thank you.